कामयाबी एक सफ़र है, मंज़िल नहीं। ये कभी ख़त्म नहीं होती, अगरचा आप उसको हासिल करने के लिए पुरअज़्म हैं। आपकी पसंदीदा चीज़ें आपको कभी भी बग़ैर मेहनत और आसानी के साथ नहीं मिलती। सियासत में हिस्सा ना लेने की एक सज़ा ये है कि आपसे कमतर लोग आप पर हुकूमत करते हैं। आज का दिन अपने लिए इतना शानदार बनाएं कि कल खुद आपके लिए इंतज़ार करे। कोशिश करना रोने से बेहतर है। इंसान के लिए मुफ़ीद खाना सब्ज़ी है। एक कुत्ते के साथ दो खरगोशों का शिकार करने के बारे में मत सोचें। तमाम चीज़ें बदल जाती हैं और हम उनके साथ बदल जाते हैं, लेकिन हमें महसूस नहीं होता, दूसरों को होता है। लड़की का अक्लमंद और अच्छा होना उसके जहेज़ के लिए काफ़ी है। सिर्फ़ दो कुव्वतें हैं जो इंसान को मुत्तहिद करती हैं, खौफ़ और दिलचस्पी। किसी से तवक़्क़ुआत रखना इंसान की ज़िंदगी को नुक़सान पहुँचाती हैं। जब आप किसी नाशुक्रे इंसान से मोहब्बत करते हैं तो आपकी मोहब्बत ज़ाया होगी। वो काम कभी ना करें जिससे आप नफ़रत करते हैं क्योंकि काम से नफ़रत डिप्रेशन और बीमारियों का सबब बनती है। कुछ ऐसा तलाश करें जो आप करना पसंद करते हों, उससे आप अपना काम एंजॉय करेंगे। जब दुनिया कहती है तर्क कर दें तो आप एक बार और कोशिश करें। कभी भी किसी मतलब परस्त शख्स के साथ ताल्लुक़ ना रखें। अगर आप ऐसा करते हैं तो खुद को बुरे वक्त के लिए तैयार कर रहे हैं। कभी भी ऐसी चीज़ पर गुस्सा ना करो जिसे आप तब्दील नहीं कर सकते। किसी की भलाई करने का मौका हाथ से ना जाने दें, उससे खुशी बढ़ती है। उस इंसान को नींद नहीं आती जिसमें हसद हो। आपके तमाम ख्वाब सच हो सकते हैं अगर आपके अंदर उनका पीछा करने की हिम्मत है। ज़्यादातर नाखुशी की वजह से ये होता है कि लोग खुद से बात करने के बजाय दूसरों की सुनते हैं।
एक नए बर्तन में जो चीज़ पहली बार डाली गई हो, उस बर्तन से बहुत देर तक उस चीज़ की बू आती रहती है। अपने ख़यालात को संभालो, आप उनके साथ जो चाहें कर सकते हैं। दुनिया तुम्हारी इज़्ज़त क्यों नहीं करती? इंसान की इज़्ज़त का राज़ तीन चीज़ों में है। किसी से हाजत ना चाहो, किसी को बुरा मत कहो, किसी के मेहमान के साथ मत जाओ। ज़िंदगी अपने आप को ढूँढने के बारे में नहीं है, ज़िंदगी अपने आप को बनाने के बारे में है। जैसे ही खौफ करीब आता है, हमला करके उसे तबाह कर दो। अपनी दौलत में इज़ाफ़े के दो तरीके हैं, अपने वसाइल ज़्यादा करें या अपनी ख्वाहिशात को कम करें। अच्छा काम करने पर लोग कभी तारीफ़ नहीं करते, लेकिन बुरा काम करने पर तनकीद करना नहीं भूलते। लोगों की नज़रों में अपना अच्छा तास्सुर कायम करना इंसान के अपने हाथ में होता है। मर्ज़ी के ख़िलाफ़ किया जाने वाला काम इंसान को खुशी नहीं देता। हर चीज़ में एक खूबसूरती होती है, लेकिन उसे हर शख्स नहीं देख पाता। मैं दूसरों की हर बात पर आँख बंद करके यकीन करना मुनासिब नहीं समझता। चूहा एक समझदार जानवर है जो कभी अपनी ज़िंदगी सिर्फ़ एक सुराख के सुपुर्द नहीं करता। किसी से नफ़रत करना उन्हें उतना तकलीफ़ नहीं देता जितना आपको तकलीफ़ देता है। भूल जाएँ, आगे बढ़ें। अगर मुझे ज़िंदगी गुज़ारने का दोबारा मौका मिलता तो मैं सिर्फ़ दो चीज़ों पर ज़्यादा तवज्जो देता, एक वक्त की पाबंदी, दूसरा सुबह जल्दी उठना। मज़बूत इंसान वो है जो अपनी बुरी आदत को फ़तेह करता है। एक आदमी जो एक घंटा ज़ाया करने की जुर्रत करता है, उसे शायद अभी तक ज़िंदगी की मुश्किलात का अंदाज़ा नहीं है। कभी कभी सच कड़वा नहीं होता, लेकिन सच बोलने का अंदाज़ कड़वा होता है।
जब इंसान अपनी ख्वाहिशों और ज़रूरतों पर काबू पा लेता है तो उसे कभी झूठ बोलने की ज़रूरत पेश नहीं आती। गैरों की सोहबत अपनों का दुश्मन बना देती है। अपने हक़ में हालात बदलने का इंतज़ार नहीं करो, बल्कि इतनी मेहनत करो कि हर दिन आपका हो। अक्लमंद आदमी अपने फ़ैसले खुद करता है, लेकिन जाहिल आदमी लोगों की बातों पर अमल करता है। छोटे आदमी सोचते हैं कि वो छोटे हैं, अज़ीम लोग कभी नहीं जानते कि वो अज़ीम हैं। जो आदमी छोटी छोटी मुसीबतों को बर्दाश्त नहीं कर सकता, वो कभी भी बड़े काम नहीं कर सकता। अगर आप चाहते हैं कि कोई भी काम अच्छी तरह से हो तो वो काम आप खुद करें। कामयाबी के फार्मूले में सबसे अहम बात ये जानना है कि लोगों के साथ कैसे चलना है। एक जाहिल और बदकार इंसान की निशानी ये है कि वो अपने पास मौजूद किसी भी चीज़ पे खुश नहीं होता और ला हासिल की तमन्ना में रहता है। अगर तुम अपना सफ़र नहीं रोकते तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम कितना आहिस्ता चलते हो। एक जाहिल हुक्मरान पूरी कौम की तबाही का सबब होता है। अगर आपको नींद नहीं आ रही तो लेट कर परेशान होने के बजाय उठें और किसी काम में लग जाएं।